Hey guys, welcome back to Lajawab Flavours. आज हम बनाने वाले हैं एक और स्ट्रीट फूड रेसिपी। आज हम बनाएंगे सबकी फेवरेट चाउमीन। अगर आप कुछ टिप्स का ध्यान रखेंगे तो आपकी चाउमीन जो है वो बिल्कुल अच्छे से बनेगी, चिपकेगी नहीं और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल। इसी तरह की मैं वीक में थ्री रेसिपीज़ अपलोड करती हूँ। इसका मतलब मैं आपके लिए और भी बहुत सारी रेसिपीज़ लाने वाली हूँ, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी आगे आने वाली रेसिपीज़ मिल सकें। Ingredients की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना देर करे रेसिपी को शुरू करते हैं। Streat Style Chowmein बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चाव लिया है, मतलब Noodles लिए हैं। यहाँ पतीले में पानी गर्म हो गया है तो इसमें ऐड कर देंगे वन टेबलस्पून salt. अब हम इसके अंदर Noodles डाल देंगे और हमें इन्हें तब तक कुक करना है जब तक ये, अगर हम इसे हाथ से तोड़े तो ये आराम से टूट जाए। मतलब आपको इसे ज़्यादा कुक नहीं करना, एटी परसेंट कुक होना चाहिए ये, क्योंकि ये डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज़ के आते हैं। कभी मोटे वाला आता है, कहीं पतले वाला आता है, तो उसी अकॉर्डिंग आप बीच में से चेक करते रहें। और जैसे ये कुक हो जाएगा हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। सात से आठ मिनट के लिए मैंने Noodles को बॉईल किया था और अब इसे एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से ये टूट गया है और अब हम इसे निकाल लेंगे। सारे Noodles को मैंने एक स्ट्रेनर में निकाल लिया है। इसके ऊपर अब हम ठंडा पानी डालेंगे। आप चाहें तो इस तरीके से बर्फ़ वाले पानी में इसे डिप करके रख सकते हैं। बेसिकली इसे ठंडा करना है। और ये देखिए Noodles इतने ठंडे हो गए हैं कि मैं इसे आराम से हाथ लगा पा रही हूँ। मैंने इसे एकदम चिल्ड पानी के अंदर डाल के रख दिया था। जितना ज़्यादा अच्छे से आप इसे पानी में वॉश करेंगे उतने ही ज़्यादा खिले खिले ये बनेंगे, रेडी होंगे। एक से दो बार काफ़ी नहीं होगा, मैंने बहुत बार ट्राई कर रखा है, इनको बनाया हुआ है। तो आप इसे अगर तीन से चार बार अच्छे से वॉश करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से बनकर रेडी होंगे। बेसिकली हमें इसके स्टार्च को ख़त्म करना है। अगर इसके स्टार्च नहीं हटेगा तो जब ये बनकर रेडी होंगे तो ये आपस में चिपकेंगे। अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने Noodles को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और मिक्स कर लेंगे। अगर आपने मार्केट से चाउमीन खाया है तो आपने देखा होगा उन शॉपकीपर्स के पास इसी तरीके से Noodles रखे होते हैं। तो इन्हें हम इसी तरीके से छोड़ देंगे और चलिए तड़का रेडी करते हैं। इसे मैं एक कढ़ाई में बना रही हूँ। अगर आपके पास वॉक है तो आप उसमें भी बना सकते हैं। कढ़ाई को पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे ऑयल, वन टेबलस्पून Oil. इसके बाद इसमें मैंने ऐड किया है लहसुन, पाँच से छः कलियाँ बारीक कटे हुए लहसुन की हैं। गार्लिक को मैंने ज़्यादा कुक नहीं किया था, हल्का सा कुक होने के बाद इसमें मैंने ऐड कर दिया है प्याज। प्याज को भी हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, बेसिकली हमें किसी भी सब्ज़ी को ज़्यादा कुक नहीं करना है। और इसके बाद मैंने इसमें थोड़ी सी शिमला मिर्च डाल दी है जिसे मैंने लंबा लंबा काटा था। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पत्ता गोभी। अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आप इसे ना डालिए। घर पे बनाने का सबसे बेस्ट यही तो बात होती है कि आप अपने पसंद की चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसमें सीजनिंग डाल देते हैं। थोड़ा सा salt डाला है, Red Chilli powder, अच्छे से स्टर कर लिया है और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून Vinegar यानी सफ़ेद सिरका, two teaspoon Dark Soy Sauce. अगर सोया सॉस डार्क वाला नहीं है थोड़ा एक्स्ट्रा डालिएगा। Two tablespoon ketchup, one tablespoon red chilli sauce. अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी बनाना है तो आप Red Chilli Sauce एक्स्ट्रा डाल सकते हैं। अच्छे से स्टर कर लेंगे सारे Ingredients को। गैस का फ्लेम लो कर दीजिएगा जब आप सॉसेस डालें, अदरवाइज़ ये जल जाएगी। अब हम इसमें Noodles को डाल देंगे। अब आएगा सबसे मेन पॉइंट, इसे मिक्स करना। मिक्स करते टाइम प्लीज़ ध्यान रखना है कि ये टूटना नहीं चाहिए। देखिए इस तरीके से मिक्स करना है। तो यहाँ पर मैंने दो स्पून्स ले लिए हैं बड़े-बड़े और इसे इस तरीके से स्टर करिए, आगे पीछे नहीं करना। जैसे हम नॉर्मल सब्जी को मिक्स करते हैं ऐसा करेंगे तो ये टूट जाएगी और भरता बन जाएगा। दो से तीन मिनट लगेंगे, इसे अच्छे से स्टर करिएगा और इसके ऊपर सारी सॉसेस कवर हो जाएंगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं हमारी Chawmein रेडी हो गई है। तो चलिए गैस का फ्लेम ऑफ करते हैं और इसे गर्मा-गर्म सर्व करते हैं। अगर आपको ये क्विक इजी सिंपल रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और शेयर भी करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर Subscribe करिएगा। मैं इसी तरह की बहुत सारी रेसिपीज़ लेकर आती हूँ। ये देखिए कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं, लग रहे हैं ना बिल्कुल कि अभी मार्केट से लेकर आए हैं। बिल्कुल भी स्टिकी नहीं बने हैं। देखिए कितना लॉन्ग नूडल है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Till then bye bye, take care.